नमस्कार दर्शकों, आज की हमारी चर्चा का विषय है IVF process के दौरान खांसी। बहुत सारे पेशेंट्स हमें कहते हैं कि डॉक्टर हमें बहुत टेंशन हो जाती है कि हम IVF process करा रहे हैं, हमें साथ में खांसी हो रही है, तो हम जो है इसके बारे में क्या करें। पहली चीज़ तो ये है कि अगर किसी पेशेंट को कफ है तो IVF process शुरू करने से पहले उसका डिटेल्ड इवैल्यूएशन होना चाहिए कि ये खांसी कितनी पुरानी है और इसका कारण क्या है। कुछ लोगों को seasonal cough होती है, जैसे कि dust में cough होती है, अदरवाइज ठीक रहती है और वो dry होती है। जो dry allergic seasonal cough है उसको तो हम बहुत ज़्यादा मायने नहीं देते। अगर बलगम वाली खांसी है तो उसको, उसके लिए हम IVF process रोक देते हैं कि पहले इसका इलाज करवाया जाए, फिर ही हम उसके, अ, उसको लेके आगे चलें। दूसरी चीज़ ये है कि जो खांसी है अगर seasonal है और dry है तो उसमें अगर हम IVF process करते हैं तो पेशेंट्स को ऐसे लगता है कि हमारा जो embryo अंदर रख दिया वो अगर हम खांसी करेंगे तो हमारा embryo खांसी के प्रेशर के साथ बाहर निकल जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। ऐसे पेशेंट्स को हम हल्की फुल्की जैसे soothing agent होता है, जैसे कोई, अ, जो ऐसी गोली होती है जिसके कारण उनकी खांसी टेम्परेरीली रुक जाती है, ऐसी मेडिसिन जो है वह प्रिस्क्राइब करते हैं। और दूसरा हम उनकी काउंसलिंग करते हैं कि खांसी करने से एम्ब्रियोज बाहर कभी नहीं निकलते। यूट्रस का पेट के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। जब हम खांसी करते हैं तो हमारे पेट के अंदर प्रेशर बढ़ता और कम होता है, मगर यूट्रस एक अलग स्ट्रक्चर है जिसके अंदर अगर एम्ब्रियोज डाले जाएं तो खांसी करने से वह एम्ब्रियोज बाहर नहीं आते। फाइनली इस वीडियो के माध्यम से हम यही कहना चाहते हैं कि जो खांसी है वह एक सीरियस मैटर है अगर बहुत लंबी है और उसके साथ बलगम आती है। अगर seasonal dry cough है तो उस चीज़ को लेकर इतना सीरियस मैटर नहीं है। दूसरा ये कि IVF में अगर हल्की फुल्की खांसी होती है तो उससे जो है एम्ब्रियोज बाहर नहीं निकल सकते। यूट्रस और जो है पेट में डिफरेंस होता है और यूट्रस के अंदर डाले गए एम्ब्रियोज खांसी के साथ कभी बाहर नहीं आ सकते। फिर भी अगर आपको इस टॉपिक पे क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।